Welcome to Avyan IAS. I am Gaurav Saini, faculty of general studies at Avyan IAS. Clear? कुछ हमने एक स्टार्ट किया है आप लोगों के लिए बच्चों, जिसमें कुछ इकोनॉमिक्स की कुछ डेफिनेशंस हो गया या कुछ कंसेप्ट्स हो गया, कुछ एनालिसिस हो गया। तो ऐसे आपको पूरे Avyan IAS के चैनल पे, जैसे मान लो इन्फ्लेशन क्या होता है, डिफ्लेशन क्या होता है, ये सब एक एक दो दो तीन तीन मिनट की वीडियोस में आपको बड़े अच्छे तरीके से समराइज एक अच्छे समझाया जाएगा, ताकि आपको मज़ा भी आए कि हाँ कुछ अलग सा मिल रहा है। और कुछ ये आपको प्रॉब्लम होती है इकोनॉमिक्स समझने में या कोई भी सब्जेक्ट समझने में, जो टेक्निकल टर्म्स होती है, कंसेप्ट्स होते हैं बेटा, तो इन तीन तीन चार चार मिनट की वीडियो में, छोटे छोटे वीडियोस में आपको ये चीज़ें हम आपको क्लियर बेटा करेंगे अच्छे से, बिल्कुल ठीक है, ये हम आपको क्लियर करेंगे। तो जैसे कि आज इस वीडियो में बना रहा हूँ, क्या बना रहा हूँ इस वीडियो में, तीन से चार पाँच मिनट की वीडियो में कि मैं आपको बताऊंगा कि डिफरेंस Money Market और Capital Market में क्या डिफरेंस होता है। तो बेसिकली क्या है, जो ये वीडियो है बेटा, जो ये छोटी छोटी वीडियोस होंगी, ये आप चैनल पर मिल जाएगी आपको। तो इसमें क्या है बताऊंगा एक्चुअली क्या, और वो पॉइंट, वही पॉइंट आपको बताऊंगा जो आपको चाहिए होंगे एग्जाम के लिए, चाहे यूपीएससी कोई भी एग्जाम हो बेटा, जहां से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और डेफिनेटली इससे बनेंगे। तो ऐसे हंड्रेड्स ऑफ कंसेप्ट और डेफिनेशंस, ठीक है, आपको हम क्लियर करेंगे through these small small videos बेटा, which will be very helpful, जो बहुत आपके लिए फायदेमंद होगी, विश्वास करिए। तो Money Market, Capital Market बेटा, ठीक है, तो बेसिकली मार्केट होता क्या है बेटा? मार्केट मतलब जहां पे लेन देन होता है, लेन देन होता है किस किसके बेसिस पे लेन देन होता है? लेन देन होता है सिक्योरिटीज के बेसिस पे बेटा। मान लो मुझे पैसे की जरूरत है, मान लो मुझे पैसे की जरूरत है, मुझे एक लाख रुपए की जरूरत है, तो और आपके पास मान लो एक लाख रुपया एक्स्ट्रा पड़ा हुआ है, सरप्लस में है भाई, आपको वो पैसा पड़ा हुआ है, पड़ा हुआ पैसा उसके वैल्यू कम होएगी, महंगाई होगी, तो आप भी क्या चाहते हो, वो पैसा जो है इन्वेस्ट कर दो, क्लियर, कहीं ना कहीं किसी को उधार दे दो, उस पर इंटरेस्ट रेट कमा लो, आपका ही फायदा होगा। तो मैं क्या करूंगा कि भैया आप ये पैसा मुझे दे दो, तो मैं अपनी सिक्योरिटी, अपनी सिक्योरिटी आपको इशू कर दूंगा, अपनी सिक्योरिटी आपको इशू कर दूंगा और आपसे पैसा मैं उधारी में ले लूंगा, उधारी में ले लूंगा। ऐसे ही बेटा सिक्योरिटीज क्या क्या होती है, कौन कौन सिक्योरिटीज, एग्जैक्ट में सिक्योरिटीज होती क्या है, ये मैं आपको डिटेल, ये भी मैं आपको ऐसे कुछ कुछ छोटी छोटी वीडियोस में सारा मैं आपको पूरा कर दूंगा। तो सिक्योरिटी बेसिकली क्या होता है, सिक्योरिटी क्या होता है बेटा, एक पीस ऑफ पेपर होता है, उस पीस ऑफ पेपर है बेटा एक फेस वैल्यू होती है कि भाई कितने के, मान लो एक लाख की, तो एक लाख की, एक लाख की फेस वैल्यू होगी इस पे, और उस पे मोहर होती है, अगर वो सरकार की है तो सरकार की मोहर होगी, कंपनी कंपनी की मोहर होगी, बैंक की बैंक की मोहर होगी, उस पे इंटरेस्टेड एक टाइम पीरियड उस पर डिफाइन होता है।
तो यही लेन देन जब बेटा, यही लेन देन जब, यही यही आपकी लेंडिंग एंड बोरोइंग लेन देन शॉर्ट टर्म का हो, कम का हो, मतलब अप टू 365 डेज या लेस देन वन ईयर का हो, वो किसका पार्ट होता है? Money Market का पार्ट होता है। जब ये लेन देन जिस लेंडिंग एंड बोरोइंग बेटा, lending and borrowing less than one year की हो या अप टू वन ईयर की हो, लेस देन वन ईयर की हो, ये पार्ट होता है Money Market का। और जब ये लेन देन बेटा मोर देन वन ईयर का हो, यही lending and borrowing more than one year को किसका पार्ट होगा? ये पार्ट होगा Capital Market. क्या बोलेंगे इसको हम? Capital Market हम बोलेंगे। तो ये एक तरह से शॉर्ट टर्म मैच्योरिटी वन ईयर और लेस, एक साल की और एक साल से कम की, ये एक साल से ज्यादा की मैच्योरिटी बेटा, ज्यादा की मैच्योरिटी। और हम बात करें इसमें फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स कौन कौन से होते हैं, इंस्ट्रूमेंट मतलब सिक्योरिटीज कौन कौन सी होती है, इसमें treasury bills, treasury bills plus में इसमें कमर्शियल पेपर्स, कमर्शियल पेपर्स बेटा, और इसमें कौन सा certificate of deposits, certificate of deposits, फिर इसमें और क्या होगा आपका trade credit etcetera, trade credit etcetera बेटा। यहीं पे क्या होगा, इसमें क्या होगा, शेयर्स आएँगे आपके, डिबेंचर्स आएँगे इसके अंदर आपके बेटा, शेयर्स हो गया, डिबेंचर्स हो गया, बॉन्ड्स हो गया बेटा, यूरो इश्यूज हो गया बेटा, यूरो इश्यूज हो गया इसके अंदर, प्लस में इसके अंदर सिक्योरिटाइजेशन हो गया बेटा एटसेट्रा, ये सब इसके अंदर हो गया बेटा। क्लियर? तो ये हो गया। अब आपने देखा बिल्स और बॉन्ड्स, मैंने यहां बिल्स लिखा है, यहां बॉन्ड्स लिखा है। क्यों? जो सिक्योरिटी एक साल या एक साल से कम की होती है उसको हम बिल्स बोलते हैं, और जो सिक्योरिटी एक साल ज्यादा उसको हम बॉन्ड्स बोलते हैं बेटा, उसको हम बॉन्ड्स बोलते हैं। क्लियर? इतना क्लियर? दूसरा यहाँ पे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस कौन कौन से, कौन कौन इन्वॉल्व है, कौन कौन से फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन इन्वॉल्व है? कमर्शियल बैंक हो गया बेटा, कमर्शियल बैंक हो गया, एनबीएफसी हो गया बेटा, एटसेट्रा। क्लियर? एटसेट्रा कौन कौन से इंस्टीट्यूशन इन्वॉल्व है? कमर्शियल बैंक, एनबीएफसी एटसेट्रा। और यहाँ पे कौन हो गया? स्टॉक एक्सचेंज आ गया, स्टॉक एक्सचेंज आ गया बेटा। यहाँ पे भी कमर्शियल, यहाँ भी कमर्शियल बैंक आ गया, यहाँ भी एनबीएफसी आ गया Capital Market में, यहाँ भी ब्रोकर्स भी आ गए बेटा आपके। ये सब किसमें हो गए? Capital Market के हो गए बेटा।
Capital Market का हो गया। तो ये बेसिकली क्या है, आप जो Money Market में क्या करते हो, अपनी जो वर्किंग कैपिटल के लिए, जो आपकी वर्किंग कैपिटल नीड होती है उसको पूरा करने के लिए आप Money Market पैसे लेते हो। लेकिन इसमें करते हो, इसमें आप अपनी लॉन्ग टर्म नीड को, लॉन्ग टर्म क्रेडिट नीड को पूरा करने के लिए आप पैसे लेते हो बेटा, पैसे लेते हो आप। ये बेटा Money Market सिर्फ और सिर्फ डेट इंस्ट्रूमेंट में काम करता है, डील करता है, डेट इंस्ट्रूमेंट डील करता है, मतलब सिक्योरिटीज के खरीद बेच। लेकिन ये Capital Market शेयर्स और यू कैन से इक्विटी आप बोल सकते हो, एंड, एंड बॉन्ड में, तो इक्विटी एंड बॉन्ड दोनों में डील करता है। क्या करता है? दोनों में डील करता है। और सबसे बड़ी बात, Money Market बेटा आरबीआई रेगुलेट करता है। कौन करता है? आरबीआई रेगुलेट करता है। और Capital Market सेबी रेगुलेट करता है। कौन करता है? सेबी रेगुलेट करता है बेटा Capital Market. इस बात का ध्यान रखना, कौन करता है? सेबी रेगुलेट करता है बेटा। पॉइंट क्लियर आपको? पॉइंट क्लियर, ठीक है। इसमें रिस्क थोड़ा कम होता है क्योंकि लॉन्ग टर्म पैसा आप, सॉरी, इसमें रिस्क थोड़ा कम होता है क्योंकि शॉर्ट टर्म होता है। Money Market में रिस्क थोड़ा कम होता है क्योंकि शॉर्ट टर्म होता है, भाई कम पैसा है, कम टाइम के लिए दिया है तो रिस्क कम है। लेकिन ये पैसा यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए होता है तो इसमें क्या है, रिस्क कंपैरेटिवली ज्यादा होता है कि इसमें लॉन्ग टर्म में। क्लियर? Capital Market में बेटा। तो इस वीडियो में Money Market, Capital Market हमने देखा बेटा। ऐसी कुछ अच्छी अच्छी वीडियोस आपको और इंफॉर्मेटिव भी, जिससे आपके क्वेश्चन, मतलब ये लगा लीजिए कि तीन तीन चार चार मिनट की वीडियो में आपका एक एक क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाए तो बहुत बड़ी बात है। क्लियर? अच्छी बात है। तो ऐसे ही क्या है, हम मोस्टली क्या है इन वीडियोस को आपको बनाते रहेंगे आपके लिए। आप इसे देखिए प्लीज और सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक यू बेटा।